Government Kamla Modi girls college Neem ka Thana के B.Aपार्ट तृतीय के विद्यार्थियों का ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। आज हम थॉमस हॉब्स के राजदर्शन में निरंकुशतावाद एवं व्यक्तिवाद के तत्व पाए जाते हैं, इस टॉपिक को ले रहे हैं। देखिए, मैक्सी ने खुद कहा है थॉमस हॉब्स के बारे में कि निरंकुशतावादी होते हुए भी हॉब्स आदि से अंत तक व्यक्तिवादी है। तो कुल मिलाकर के ये कह सकते हैं कि मैक्सी की ये टिप्पणी ये बताती है कि हॉब्स के दर्शन में दोनों तरह के तत्व पाए जाते हैं, निरंकुशतावादी तत्व भी हैं और साथ में व्यक्तिवादी तत्व भी हैं। लेकिन सेबाइन ने कुछ अलग कहा है। सेबाइन ने कहा कि हॉब्स ने एक व्यक्तिवादी के रूप में अपने विचारों का प्रारंभ किया, परंतु उसके विचारों का अंत जो है वो निरंकुशतावाद में होता है। तो यहाँ सेबाइन भी ये कह रहे हैं कि शुरुआत उन्होंने व्यक्तिवाद से की और उसका जो अंत है वो निरंकुशतावाद के रूप में होता है। तो ये दो फेमस कोटेशन हॉब्स के राजदर्शन के बारे में हैं। अब हम पहले निरंकुशतावादी तत्व देखेंगे कि भाई हॉब्स के जो जो दर्शन है उसमें कौन से निरंकुशतावादी तत्व हैं, और फिर हम व्यक्तिवादी तत्व देखेंगे। सबसे पहले हम निरंकुशतावाद के तत्व देखते हैं। देखिए, होब्स के के राजनीतिक चिंतन की जो सबसे बड़ी विशेषता है वो है निरंकुश तथा अपरिमित संप्रभुता का सिद्धांत। उसने अपनी पुस्तक लेवियाथन में राज्य के निरंकुशतावाद का सांगोपांग तथा क्रमबद्ध सिद्धांत विकसित किया और संप्रभु को उन समस्त बाधाओं और सीमाओं से मुक्त कर दिया जो फ्रेंच विचारक बोंदा ने उस पर लगाई थी। देखिए, जो बोंदा था, जो फ्रेंच यानी फ्रांसीसी विचारक था, उसने संप्रभु संप्रभु पर कुछ मर्यादाएं आरोपित की थी, जैसे प्राकृतिक कानून की मर्यादा, ईश्वरीय कानून की मर्यादा और अपनी संपत्ति की रक्षा करने का व्यक्ति का अधिकार। लेकिन यहाँ होब्स जो है वो इन इस तरह की जो सीमाएं हैं वो भी हटा देते हैं। खुद सेबाइन ने कहा है कि बोंदा ने संप्रभुता पर जो असंगतिपूर्ण मर्यादाएं आरोपित की थी, होब्स ने उसे बिल्कुल मुक्त कर दिया, यानी वो सीमाएं, वो प्रतिबंध हटा दिए। और वाहन ने भी लिखा है कि होब्स ही वह दार्शनिक है जिसने संपूर्ण रूप से निरंकुश प्रभुसत्ता की धारणा का प्रतिपादन किया है।
होब्स द्वारा प्रतिपादित सामाजिक समझौते के परिणाम स्वरूप निरंकुश राज्य की उत्पत्ति होती है। प्राकृतिक अवस्था, जैसा कि वो कहते हैं कि शाश्वत संघर्ष की अवस्था थी, जिसका अंत करने के लिए लोगों ने एक सत्ता की स्थापना पर बल दिया। इसके लिए प्रत्येक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ समझौता करता है और प्रत्येक व्यक्ति इस आशय की शपथ लेता है कि मैं इस व्यक्ति को या व्यक्ति समूह को इस शर्त पर अपना अधिकार देता हूँ तथा स्वयमेव अपने पर शासन करने के अधिकार को छोड़ता हूँ, यानी परित्याग करता हूँ कि तू भी अपने अधिकार इसी व्यक्ति को देगा और स्वशासन के अधिकार छोड़ देगा। होब्स ने इसे ही लेवियाथन कहा है। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि यही संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शासक या सर्वोच्च अधिकार प्राप्त संप्रभु है। होब्स के संप्रभु अथवा लेवियाथन की बहुत सारी विशेषताएँ हैं, एक एक करके हम देखते हैं। जैसे कि संप्रभुता असीमित है। होब्स का संप्रभुताधारी ईश्वरीय, प्राकृतिक या अन्य किसी भी कानून से बंधा हुआ नहीं है। राजकीय कानून संप्रभु की आज्ञाएँ मात्र हैं और वह उनसे ऊपर है। उस पर यदि किसी तरह का अंकुश नियंत्रण लगाया जाएगा तो फिर वो संप्रभु नहीं रह जाता। इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि होब्स का, होब्स की जो संप्रभुता है वो पूर्णतया असीम और निरंकुश है, उस पर कोई सीमा आरोपित नहीं है। दूसरी विशेषता है संप्रभु समस्त विध्यात्मक कानूनों का स्रोत है। होब्स के संप्रभु की अन्य विशेषता है कि वह समस्त कानूनों का स्रोत है। संप्रभुता का अर्थ है समस्त प्रजा जन, जन के लिए मान्य होने वाले कानूनों के निर्माण की शक्ति होना, और ये शक्ति किसमें निहित है? संप्रभु में निहित है। वही संप्रभु कानूनों का व्याख्याता भी है, यानी उनको, उनकी व्याख्या करने वाला भी है। तो वही कानूनों का निर्माणक है और वही कानूनों का व्याख्याता है। तीसरी विशेषता है संपत्ति का सृष्टा और नियामक भी है। होब्स के अनुसार संपत्ति की सृष्टि भी संप्रभु ही करता है, क्योंकि संपत्ति के कानूनी अधिकार का जन्म राज्य के साथ ही हुआ है। संपत्ति का सृष्टा संप्रभुता ही होने के कारण संप्रभु जब चाहे व्यक्ति से उसकी संपत्ति ले सकता है। नेक्स्ट जो है प्रशासनिक शक्तियों का एकमात्र स्रोत। होब्स का जो संप्रभु है वो प्रशासनिक शक्तियों का भी एकमात्र स्रोत है। एक्सक्लूसिव पावर है उसके पास प्रशासनिक शक्तियों से रिलेटेड। वही प्रशासनिक अधिकारियों को अपॉइंट करता है, वही उनका श्रेणीकरण करता है और समस्त अधिकारी उसके द्वारा दी गई शक्तियों का ही उपयोग करते हैं।
नेक्स्ट जो है वो है संप्रभु न्याय का भी स्रोत है, यानी न्याय भी वही देता है। शासक को न्याय का स्रोत और न्यायाधीश को सिंहासन के नीचे के सिंह कहकर होब्स ने न्यायिक स्वतंत्रता के सिद्धांत का खंडन कर दिया है। यहाँ न्यायपालिका की स्वतंत्रता की बात नहीं करते वो, वो संप्रभु ही जो है न्याय का एकमात्र स्रोत है, न्याय वहीं से निकलती है। इस प्रकार से उसकी विचारधारा में शक्ति विभाजन और नियंत्रण संतुलन की कोई बात नहीं है। नेक्स्ट जो है, अधिकार केवल संप्रभु में निहित हैं। राज्य में होब्स विद्वान किसी भी व्यक्ति, परिवार, चर्च या अन्य किसी समुदाय के अधिकारों को स्वीकार नहीं करता और इस बात का प्रतिपादन करता है कि व्यक्ति और समुदायों का एकमात्र स्रोत संप्रभु है। उन्हें केवल वे ही अधिकार प्राप्त हो सकते हैं जो संप्रभु के द्वारा स्वीकार किए जाएं। व्यक्ति या कोई भी समुदाय संप्रभु शासक के विरुद्ध कोई भी दावा नहीं कर सकता, किसी भी अधिकार का दावा नहीं कर सकता। हाँ, एक अपवाद जरूर बताता है वो, और वो है व्यक्ति की आत्मसुरक्षा का अधिकार। यानी अगर व्यक्ति की सेल्फ डिफेंस की अगर बात की जाए, वहाँ तक उसका अधिकार है, बाकी नहीं है। नेक्स्ट जो है, युद्ध और शांति का निर्णायक, यानी वही संप्रभु अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में भी जो है व्यापक शक्तियों का प्रयोग करता है। उसके अनुसार युद्ध और शांति का एकमात्र निर्णय करने वाला संप्रभु शासक ही है कि कब युद्ध करना है, कब शांति रखनी है। संप्रभु के द्वारा ही दूसरे राज्यों के साथ युद्ध, शांति या समझौते का मार्ग अपनाया जा सकता है। वह अपनी इच्छा अनुसार जो है सैनिक शक्ति का भी प्रयोग कर सकता है। नेक्स्ट है, संप्रभु जो है वो अविभाज्य और अदय है, यानी उसकी जो संप्रभु की जो शक्तियां हैं वो किसी को दी नहीं जा सकती, अदय हैं वो और नहीं उनको बांटा जा सकता है। संप्रभुधारी संप्रभुताधारी संप्रभुता का कोई भी गुण किसी अन्य को हस्तांतरित नहीं कर सकता और नहीं किसी अन्य को उसके प्रयोग में भागीदार बना सकता है। नेक्स्ट जो है, संप्रभुता का क्षेत्राधिकार सर्वव्यापी है, यानी संपूर्ण समाज पर लागू होता है। कोई भी व्यक्ति या समुदाय इससे अपने आप को परे होने का दावा नहीं कर सकता। नेक्स्ट जो है, चर्च भी संप्रभु के अधीन है। होब्स की जो विचारधारा है उसमें स्वाधीन और स्वतंत्र चर्च के लिए कोई स्थान नहीं है।
चर्च भी जो है वो संप्रभु शक्ति के ही अधीन है। इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि होब्स ने शासक को सभी परंपरागत प्रतिबंधों से मुक्त कर दिया है और ऐसे संप्रभु का प्रतिपादन किया है जो विधि, प्रशासन, अधिकार, न्याय, नैतिकता, युद्ध, शांति और धर्म का एकमात्र स्रोत है। होब्स का स्पष्ट मत है कि जनता का एकमात्र कार्य संप्रभु के आदेशों का पालन करना है, चाहे वे आदेश ईश्वरीय और प्राकृतिक नियमों के विरुद्ध ही क्यों ना हों। संप्रभु को जनता की संपत्ति छीनने का, यहाँ तक कि उसके प्राण लेने का अधिकार भी है, क्योंकि जनता की संपत्ति और प्राण उसकी सत्ता से ही सुरक्षित हैं। तो यहाँ एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ये साफ साफ जो है होब्स अपने समझौते में निरंकुशतावाद की स्थापना करते हैं, लेकिन साथ में कुछ व्यक्तिवादी तत्व भी उनके दर्शन में पाए जाते हैं। जैसा कि मैक्सी ने भी लिखा है कि होब्स का लेवियाथन केवल संप्रभुता के सिद्धांत का और राज्य को एक साधन के रूप में मानने का ग्रंथ ही नहीं है, वह व्यक्तिवाद का भी प्रबल समर्थक है। व्यक्तिवाद की मूल धारणा यह होती है कि जितने भी संघ, समुदाय और अन्य संस्थाएँ या राज्य हैं, वे व्यक्तियों द्वारा ही निर्मित हैं। व्यक्ति ही उनकी इकाई है और ये सब अपने में सम्मिलित व्यक्तियों से अधिक या भिन्न कुछ नहीं होते। इस दृष्टिकोण से व्यक्ति साध्य हो जाता है और राज्य साधन मात्र हो जाता है। अतः व्यक्ति की भलाई बुराई, दुख सुख आदि को राज्य और अन्य समुदायों की भलाई बुराई या सुख दुख समझा जाना चाहिए। अब हम देख लेते हैं कि होब्स के विचारधारा में कौन से व्यक्तिवादी तत्व हैं। सबसे पहले है मानव स्वभाव संबंधी धारणा। होब्स अरस्तु के समान व्यक्ति को एक सामाजिक प्राणी नहीं मानता, वह असामाजिक प्राणी कहता है जो आत्मकेंद्रित है और मनोवेगों, अहम और लोभ से प्रेरित है। होब्स की विचारधारा के अंतर्गत यह व्यक्तिवाद का मनोवैज्ञानिक तत्व है और इसके आधार पर केवल व्यक्तिवादी धारणा की ही रचना हो सकती है। दूसरी <clears throat> जो व्यक्तिवादी तत्व है वो है राज्य साधन है और व्यक्ति साध्य है। होब्स के चिंतन में राज्य एक साधन है और व्यक्ति साध्य है। राज्य के लिए व्यक्ति का निर्माण नहीं होता, बल्कि व्यक्ति की सुरक्षा और शांति के के लिए राज्य बनाया जाता है। तीसरा व्यक्तिवादी तत्व है राज्य एक कृत्रिम संस्था है। होब्स के सामाजिक समझौता विचारों से यह निष्कर्ष निकलता है कि समाज या राज्य तो सिर्फ कृत्रिम संस्था है जिसका उपयोग मनुष्य अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए करता है।
चौथा जो तत्व है व्यक्तिवादी, वो है आत्म संरक्षण का अधिकार। होब्स के अनुसार अपने जीवन की रक्षा के लिए ही प्राकृतिक दशा का अंत करने के उद्देश्य से मनुष्यों ने सामाजिक समझौता किया था और राज्य की अधीनता स्वीकार की थी। राज्य के बन जाने से उनके शेष सारे अधिकार समाप्त हो जाते हैं, किंतु आत्म संरक्षण का अधिकार समाप्त नहीं होता। आत्म संरक्षण का मतलब खुद की रक्षा करने का, सेल्फ डिफेंस का, आत्मरक्षा का। राज्य के अस्तित्व का उद्देश्य ही व्यक्ति के जीवन की सुरक्षा है। यदि राज्य का कोई नियम नागरिक के जीवन पर आघात करता है तो वह इसका विरोध कर सकता है। होब्स ने खुद कहा है, जनता प्रभु की आज्ञा उसी समय तक मानने के लिए बाध्य है जब तक उसमें जनता को संरक्षण प्रदान करने की शक्ति हो। प्रत्येक व्यक्ति को यह अधिकार है कि प्रभु ऐसी आज्ञाओं का पालन न करे जिनमें उसे अपने आप को मारने, घायल करने या अंग भंग करने का आदेश हो। तो इस तरीके से ये व्यक्तिवादी तत्व का यहाँ साफ तौर पे नज़र आता है। नेक्स्ट जो है राज्य के कार्यों की निषेधात्मक धारणा। आर्थिक क्षेत्र में भी होब्स अहस्तक्षेप की नीति का समर्थन करते हैं। होब्स ने स्पष्ट कहा है कि उसके राज्य में व्यक्तियों को खरीदने, बेचने, आर्थिक समझौता करने, भोजन व्यवसाय आदि चुनने एवं अपनी इच्छा के अनुसार अपने बच्चों को शिक्षित करने का अधिकार है। वस्तुतः उसने आर्थिक क्षेत्र में अहस्तक्षेप की नीति का विचार दिया, जो आधुनिक व्यक्तिवादियों के विचार से पूरी तरह से मेल खाता है। कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि होब्स निरंकुशतावादी होते हुए भी पूर्ण रूप से व्यक्तिवादी है। डनिंग के शब्दों में उसके सिद्धांत में राज्य की शक्ति का उत्कर्ष होते हुए भी इसका मूल आधार पूर्ण रूप से व्यक्तिवादी है। वस्तुतः संप्रभु की सर्वोच्च शक्ति उसके व्यक्तिवाद का ही पूरक है। व्यक्ति के हित पर बल देने के कारण होब्स को आधुनिक व्यक्तिवाद का अग्रदूत कहा जा सकता है। आत्मसंरक्षण के लिए व्यक्ति को संप्रभु की आज्ञा के प्रतिरोध का अधिकार देकर होब्स ने उनकी निरंकुश सत्ता को बहुत कुछ गौण बना दिया है। उसने अपनी इस नवीन विचार का विकास किया कि राज्य केवल व्यक्ति के साथ व्यक्ति के समझौते से जन्म ग्रहण करता है। धन्यवाद। कल हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे।